हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम सुनेंगे Surendra Mohan Pathak द्वारा लिखा गया सुनील सीरीज का मज़ेदार उपन्यास, फ्रंट पेज का पार्ट टेन, जो कि इसका लास्ट पार्ट है। शाम आठ बजे रंगास्वामी की कोठी के बड़े हॉल में वो तमाम लोग मौजूद थे, जिन्हें सुनील की राय पर रंगास्वामी ने खुद फ़ोन किया था। फ़ोन पर सबको लगभग एक ही बात कही गई थी। अपने आवास पर अपने अनुयायियों के हित में एक कष्ट निवारण यज्ञ का आयोजन कर रहे हैं, जिसमें दिवंगत आत्माओं के आवाहन का अनुष्ठान भी किया जाएगा। हमें पूरी आशा है कि हमारे अनुष्ठान के फलस्वरूप दिवंगत लेखक राम फौजदार या इंस्पेक्टर मनोहर सिंह की आत्मा हमसे संबोधित होगी। इस आयोजन में आपकी रुचि हो तो आप साढ़े आठ बजे निसंकोच हमारे आवास पर पधार सकते हैं। हाजिरी शत प्रतिशत रही। आठ बजे से पहले ही जो लोग वहाँ जमा हो चुके थे, वे थे मलिक साहब, सुब्रतो मजुमदार, अलखनाथ पांडे, रमाकांत, सुनील, सोनी फौजदार, शशांक सालवी, शिवनाथ सालवी, सुमन सालवी, ड्राइवर मोहनलाल और हाउसकीपर भरथा। हॉल का माहौल बड़ा रहस्यपूर्ण था। वहाँ कोई तीखी रोशनी नहीं थी। एक लोहे के सूरज से ही बारी लगने वाले हवन कुंड में होले होले हवन सामग्री सुलग रही थी, जिसका खुशबूदार धुआँ धीरे धीरे माहौल में बसता जा रहा था। लोगों के बैठने का इंतजाम रंगास्वामी के तख्तपोश के सामने गद्दे और चादरें बिछाकर किया गया था। रंगास्वामी के सामने एक खूब बड़ी चौकी पड़ी थी। चौकी पर एक चांदी की सिंदूर और फूलों से भरी बड़ी सी थाली पड़ी थी और उस थाली में एक इंसानी खोपड़ी रखी थी। रंगास्वामी होठों में कुछ मंत्र बुदबुदा रहा था और रह रहकर खोपड़ी पर फूंक मार रहा था। आरंभ में सोनी को अपने स्टाफ की वहाँ मौजूदगी बहुत नागवार गुजरी थी। एक बार की तो यूँ लगा था कि जैसे वह या तो भरथा या मोहनलाल को वहाँ से चले जाने को कहेगी और या खुद रुखसत हो जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। अब माहौल ऐसा था कि उसे याद भी नहीं रहा मालूम होता कि उस महफिल में उसके नौकर चाकर भी शरीक थे। उपस्थित सज्जनों में से सबसे अधिक श्रद्धा के भाव सालवी परिवार के तीन सदस्य के चेहरे पर थे। उनकी सूरतों पर परमानंद के भाव थे। सुब्रतो मजुमदार जब वहां पहुंचा था तो उसके चेहरे पर उपहास और असहिष्णुता के भाव थे, लेकिन अब वह भी माहौल के रंग में रंग कर गंभीर हो गया लगता था। मलिक साहब के चेहरे पर कोई भाव नहीं था और पांडे की सूरत से ऐसा लगता था जैसे वह किसी ताजे ताजे मरे रिश्तेदार की क्रिया में शामिल होने आया हो। इकलौता रमाकांत था जो हर बात से साफ साफ बोर होता दिखाई दे रहा था और अपनी जमाइयाँ रोकने की कोशिश कर रहा था। उस घड़ी पता नहीं वहाँ माहौल का असर था या वहाँ के प्रकाश संयोजन का कोई करिश्मा था या कोई और न समझ में आने वाली वजह थी कि रंगास्वामी के चेहरे पर अपूर्व तेज दिख रहा था और वह कोई दिव्य पुरुष मालूम हो रहा था।
अब एकाएक रंगास्वामी बोला, हमारा वर्तमान अनुष्ठान अपने दूसरे चरण में प्रवेश करता है। अब आत्माओं के आह्वान की घड़ी आ गई है। इस ध्रुव कार्य का प्रयास आरंभ करने से पहले हम एक बात का जिक्र जरूरी समझते हैं। हम नहीं चाहते हैं कि आपको यहाँ बुलाए जाने को आप यह अर्थ लगाएं कि हम आपको अपना अनुयायी बनाना चाहते हैं या हम आपकी पूर्व स्थापित आस्थाओं में कोई आधारभूत परिवर्तन लाना चाहते हैं। तांत्रिक शक्तियों में आस्था रखने या न रखने से आप पूर्णतया स्वतंत्र हैं। वस्तुतः आपकी यहाँ उपस्थिति का प्रयोजन है कल हुई हत्याओं के उस रहस्य से पर्दा उठाना, जिससे कि किसी न किसी रूप से हम सब प्रभावित हैं। आपका यहाँ आगमन ही इस बात का प्रमाण है कि आप भी इसी बात के इच्छुक हैं। हमारी खुद ही यही अभिलाषा है कि कन्फ्यूजन के, भ्रम के बादल छटे, हकीकत का उजाला फैले और दूध का दूध और पानी का पानी हो। हम इस बात से इनकार नहीं करेंगे कि ऐसा चाहने में हमारी व्यक्तिगत रुचि भी है। हम साल्वी परिवार के अनिष्ट की आशंका से त्रस्त हैं। साल्वी साहब की पुत्री पुलिस की हिरासत में है, जो कि अन्याय है। हम बरसों से साल्वी परिवार के एक एक सदस्य से परिचित हैं, इसलिए हम कल्पना भी नहीं कर सकते कि इनमें से कोई हत्या जैसे जघन्य अपराध का अपराधी हो सकता है। हम नहीं जानते कि हम इन्हें बेगुनाह सिद्ध करने में सफल होंगे या नहीं, लेकिन इस दिशा में कैसा भी कोई प्रयत्न करना हम अपना परम कर्तव्य समझते हैं। हमने जो कहना था कह चुके। उपस्थित सज्जनों में से कोई कुछ कहना चाहते हो तो निसंकोच कहें। मलिक साहब ने खंखार कर अपना गला साफ किया। सबका ध्यान उनकी तरफ गया। जब सारा सिलसिला, वे बोले, कत्ल के अपराध का हल तलाश करने से ताल्लुक़ रखता है, तो क्या बेहतर यह न होता कि पुलिस के महकमे का कोई जिम्मेदार नुमाइंदा भी यहाँ मौजूद होता? ऐसा विचार हमने किया था। रंगास्वामी अपनी लंबी दाढ़ी में कंघी की तरह अपनी उंगलियां फिराता हुआ बोला, लेकिन फिर हमें यह विचार त्याग देना पड़ा था। क्यों? क्योंकि जो कुछ यहाँ होने जा रहा है वह एक अनौपचारिकता प्रयोग है, जिसकी सफलता की शत प्रतिशत गारंटी करने की स्थिति में हम नहीं हैं। प्रयोग असफल रहने की स्थिति में पुलिस की यहाँ उपस्थिति बहुत हास्यपद स्थिति उत्पन्न कर सकती है, ऐसा वांछित नहीं। यानी कि आपका यह अनुष्ठान अभियान असफल भी हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, और सफल भी। बिल्कुल। अगर प्रयोग सफल हुआ तो तो जो सफलता आएगी उससे संबंधित अधिकारियों को सूचित कर दिया जाएगा।
ऐसा कोई प्रयोग पहले सफलतापूर्वक हो चुका है आपके द्वारा या आप जैसे किसी और सिद्ध पुरुष द्वारा? ऐसे प्रयोग अनेकों बार हो चुके हैं, लेकिन ऐसे प्रयोगों के सफल परिणामों को प्रणाम के तौर पर किसी न्यायाधीश ने भी स्वीकार किया हो, ऐसा हमें ज्ञान नहीं। I see. Any other question? No, none. और कोई कुछ न बोला। तो अब रंगास्वामी बोला, हम समाधिस्थ होते हैं। हमारी आपसे प्रार्थना है कि आप लोग एकदम खामोश बैठें, किसी तरह की कोई आवाज़ न करें, अन्यथा हमारा अमूर्तता की अवस्था में पहुंचना संभव न होगा। कोई कुछ न बोला। रंगास्वामी ने अपने एक चेले को कोई गुप्त संकेत किया। तत्काल हॉल की बत्तियां यूं मध्यम पड़ने लगी जैसे किसी यांत्रिक उपकरण द्वारा उन्हें कंट्रोल किया जा रहा हो। हाल का नीम अंधेरा गहराने लगा। लगभग मुकम्मल अंधेरा हो गया तो एकाएक चांदी की थाली में रखी खोपड़ी के ऐन ऊपर एक लाल बत्ती जल उठी, जिसकी रोशनी में रंगास्वामी का दाढ़ी मूछ से ढका काला चेहरा दहकता अंगारा लग रहा था। रंगास्वामी ने अपने दोनों हाथ सामने फैलाए और उन्हें चौकी पर थाली के दाएं बाएं रख लिया। उसका सिर हॉल की छत की तरफ उठा। किसी नामालूम जगह से आते हवा के झोंके से उसकी दाढ़ी उड़ने लगी। उसकी आंखें शून्य में कहीं स्थिर हो गई। सब मंत्रमुग्ध उसे देख रहे थे। फिर एकाएक रंगास्वामी के गले से अजीब सी गड़गड़ाहट की आवाज़ें निकलने लगी और उसकी सांस यूं चलने लगी जैसे बहुत तेज रफ्तार से लुहान की धोकनी चल रही हो। प्यारियो, रमाकांत सुनील के कान में बोला, मैंने एक बार कमेटी वालों का फेंका जहर खाकर एक कुत्ता ऐसे ही तड़पते देखा था। रमाकांत खामोश हो गया। मजुमदार होले से खांसा। पांडे ने मजुमदार की तरफ देखा। मजुमदार ने एक पलक झपकी। पांडे तत्काल परे देखने लगा। सोनी ने जमाई ली। बर्था ने ऐसी सूरत बनाई थी जैसे बैठे बैठे उसे लकवा मार गया हो। मोहनलाल के होठ यूं तेजी से हिल रहे थे जैसे वह कोई जाप कर रहा हो। केवल सालियों के चेहरे पर श्रद्धा, भक्ति और संयम के भाव थे। हॉल में संपूर्ण स्तब्धता छाई रही। रंगास्वामी के चौकी पर टिके हाथ बड़े अजीब अंदाज में थिरकने लगे। अब वे कभी चौकी पर दिखाई देते थे तो कभी उसके नीचे कहीं गायब हो जाते थे। वातावरण में विचित्र सा सम्मोहन छाता जा रहा था। मेरा सिर घूमने लगा है, रमाकांत फुसफुसाया। मायावी कुंड में जलती हवन सामग्री में कोई नशे वाली जड़ी बूटी तो नहीं सुलग रही। चुप, क्या चुप, यह तो चुप। रंगास्वामी की सांसें और तेज होती जा रही थी। उसके फेफड़ों की दोकनी ज़्यादा रफ्तार में हरकतें करने लगी थी। उसके दांत यूं जुड़ गए थे जैसे उसे हिस्टीरिया का दौरा पड़ गया हो और उनके बीच में से सांप की फुफकार की तरह सांस निकल रही थी। मरते नहीं जाएगा, रमाकांत फुसफुसाया। सुनील ने अपनी कोहनी से जोर से उसकी पसलियों को टहोका।
रंगास्वामी के होठ यूँ हिलने लगे जैसे बोल रहा हो, लेकिन वातावरण की निःशब्दता पूर्वतः बरकरार थी। फिर एकाएक बड़े अप्रत्याशित ढंग से आवाज़ हुई। कई शरीरों में शिरण दौड़ गई। शिवनाथ! सबने महसूस किया कि आवाज़ तांत्रिक के बीचे दांतों में से निकली थी। हाँ प्रभु, शिवनाथ सालवी भावविह्वल सर में बोला, बेटी की फिक्र न कर बच्चा। आवाज़ रंगास्वामी के गले से निकलती लग रही थी, लेकिन वह रंगास्वामी की आवाज़ नहीं मालूम होती थी। आवाज़ के साथ साथ रंगास्वामी के गले की मांसपेशियों की हरकत साफ जाहिर कर रही थी कि आवाज़ उसकी लग रही थी या नहीं, बोल वही रहा था। अगर बोल नहीं रहा था तो यूँ अभिनय कर रहा था जैसे फिल्मों की तरह कोई उसे प्लेबैक दे रहा था। अपनी बेटी की बिल्कुल फिक्र न कर बच्चा। धन्य हो भगवान, शिवनाथ सालवी रुंधे कंठ से बोला। धन्य हो संकट हरण। हम क्या करें? सुमन सालवी बोली। इंस्पेक्टर मनोहर सिंह की आत्मा से पूछ। वो कहाँ है प्रभु? यही है। अब मनोहर सिंह की आत्मा की सुन। सुन रही हूँ भगवान। रंगास्वामी की आंखें अब अंगारों की तरह दहकती लग रही थी। उसकी बकुटी तनी हुई थी, भुजाएं फड़क रही थी और चेहरा बहुत विकराल लगने लगा। फिर वातावरण में एक नई धीमी मशीनी आवाज़ घूमी। सबकी निगाहें रंगास्वामी पर स्थिर थी, लेकिन इस बार रंगास्वामी के चेहरे पर या गले में कोई हरकत नहीं थी। अब वो पत्थर की तराशी मूर्ति की तरह बेहिस लग रहा था। केवल उसकी भकूटी अभी भी तनी हुई थी और नेत्र दहक रहे थे। शिवनाथ, आवाज़ आई, पुलिस के पास जा और जो मैं तुझे बताता हूँ वो जाकर उन्हें बता। उन्हें बता कि मुझे और फौजदार को गोली किसने मारी। किसने मारी? शिवनाथ सालवी ने चित्कार सा किया। अलखनाथ पांडे ने मारी। कई मुखों से एक साथ सिसकारी निकली। तमाम निगाहें इस तलाश में हॉल में फिरी कि अंधेरे में पांडे कहाँ बैठा था। जाकर पुलिस को यह भी बता, आवाज़ आई कि जिस रिवाल्वर से हम दोनों का खून हुआ था वो। यह क्या बकवास है? एकाएक पांडे भड़क कर बोला, मैं ऐसी कोई बकवास सुनने को तैयार नहीं। दोनों तरफ से खुले शेल्फों वाली अलमारी में रीडर डाइजेस्ट की डिक्शनरी के दो भागों के बीच में पहले से फिट थी। रिवाल्वर डिक्शनरी के आकार और शक्ल के एक बक्से में थी, जिस पर कि डिक्शनरी का टाइटल चढ़ाकर उसे किताब की सूरत दे दी गई थी। उस बक्से में रिवाल्वर की नाल के सामने केवल नाल जितना छेद था और छेद का रुख पहले से ही इस प्रकार स्टेज की तरफ सेट कर दिया गया हुआ था कि डायस उसका निशाना था। वह बक्सा डिक्शनरी के भाग एक और तीन के बीच में इस प्रकार फिट था कि देखने में डिक्शनरी का भाग दो ही लगता था। फौजदार जब भाषण दे रहा था तो उसी किताबनुमा बक्से में से गोली चली थी। बाद में मैंने पांडे को शेल्फ से वो बक्सा हटाने की कोशिश करते रंगे हाथों पकड़ा था। वह बक्से में से बंद करो, पांडे विक्षिप्तों की तरह चिल्लाया और उछलकर खड़ा हो गया। बंद करो यह बकवास। रिवाल्वर निकाल रहा था, जबकि मैं वहाँ पहुँचा था, तब उसने उसी रिवाल्वर से मुझे भी शूट कर दिया था। इमारत की बेसमेंट में पांडे छलांग मारकर तख्तपोश पर चढ़ गया। उसने झपटकर रंगा स्वामी का गला दबोच लिया। आग खुद उसी ने लगाई थी। आवाज़ बदस्तूर आती रही। ऐसा उसने रिवाल्वर और रिवाल्वर वाला बक्सा डिक्शनरियों के बीच से गायब करने का मौका हासिल करने के लिए किया था। वह जानता था कि मेरी और वहाँ मौजूद एक प्रेस रिपोर्टर की तवज्जो उस बुक शेल्फ की तरफ़ जा चुकी है, इसलिए वहाँ से फ़ौरन रिवाल्वर हटाई जाना ज़रूरी था। लोगों का ध्यान उधर से हटाने को आग ही उसे एक तरीका सूझा। तब तक पांडे पूरी शक्ति से रंगास्वामी को झिझोड़ रहा था, लेकिन रंगास्वामी टस से मस तक होता नहीं लग रहा था। ऊपर से आवाज़ का रुक जाना तो दूर की बात थी, उसकी रवानगी में भी कोई फ़र्क आता नहीं लग रहा था। फिर एकाएक हॉल में एक साथ बेशुमार ट्यूब लाइट जल उठी और सारा हाल दूधिया रोशनी में नहा गया। पांडे ने हड़बड़ाकर रंगास्वामी का गला छोड़ दिया। रंगास्वामी ने उसे अपने से परे धकेला तो वह तख्तपोश से नीचे जा गिरा। खबरदार पांडे, एकाएक मजुमदार बोला। पांडे ने हड़बड़ाकर मजुमदार की तरफ़ देखा तो उसकी खिलौना सी बाईस कैलिबर की रिवाल्वर को अपनी ओर ताने पाया। खबरदार जो भागने की कोशिश की। पांडे ने व्याकुल भाव से चारों ओर देखा। सब स्तब्ध खड़े थे और अविश्वासपूर्ण नेत्रों से उसकी ओर देख रहे थे। पुलिस को फ़ोन करो। पुलिस? पांडे के मुँह से निकला, ताकि वो आकर तुम्हें गिरफ़्तार कर सके। गिरफ़्तार? और तू फांसी पे झूल सके। फांसी? फिर जैसे पांडे का दिमाग हिल गया। उसने एकाएक हवन का कुंड उठा लिया और उसे सिर से ऊँचा किए मजुमदार पर झपटा। मजुमदार ने घबराकर फायर कर दिया। बड़े वेगमान ढंग से अग्रसर होता पांडे ठिठका। उसका शरीर धनुष की तरह हवा में तना। उसके हाथ से हवन कुंड छूटा और ज़ोर की आवाज़ के साथ नीचे गिरा। उसके चेहरे पर पीड़ा और अविश्वास के भाव प्रकट हुए। फिर उसके घुटने मुड़ने लगे। फिर वह धड़ाम से नीचे गिरा। सब चेहरों पर हाहाकारी भाव लिए उसकी तरफ़ लपके। पांडे, सालवी बोला, पांडे, मैं मर रहा हूँ। पांडे बोला, उसकी छाती से खून बह रहा था। अपने दोनों हाथ उसने अपनी छाती पर जकड़े तो खून उसकी उंगलियों में से होकर बहने लगा। तुम्हें कुछ नहीं होगा, मैं मर रहा हूँ। तुम्हें पुलिस कहाँ है? पुलिस? जवाब रंगास्वामी ने दिया, यहाँ नहीं है।
तो फिर ये सब कैसे हुआ? तुम कैसे जान गए? क्या असलियत हम कुछ नहीं जानते, हमें अभी भी कुछ नहीं मालूम। तो फिर वो आवाज़, क्या वाइक मनोहर सिंह की आत्मा? रंगास्वामी बड़े रहस्यपूर्ण ढंग से मुस्कुराया। मैं भूत प्रेतों को नहीं मानता, पांडे बोला। वो वो धोखा था, लेकिन बयान दुरुस्त था। सुनील बोला, वरना इतना ना भटके होते कि मरने मारने पर उतारू हो गए होते। हाँ, मैं मजुमदार बोला, डॉक्टर को फ़ोन करता हूँ। कोई फ़ायदा नहीं, पांडे ने तत्काल विरोध किया। कोई ज़रूरत नहीं, मैं मर रहा हूँ, मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं। मरने से पहले मैं अपना गुनाह कबूल करना चाहता हूँ। खूनी मैं हूँ, मेरी फौजदार से कोई रंजिश नहीं थी। मनोहर सिंह को तो ठीक से जानता भी नहीं था। मैंने दोनों का खून किया, मैंने दोनों का खून किया। फौजदार को उसकी मेरी ऑफिस में टंगी वसीयत के तहत उसका वारिस बनने के लिए और मनोहर सिंह का रंगे हाथों पकड़े जाने से बचने के लिए। आपको फौजदार की दौलत पर निगाह थी? सुनील बोला। हाँ, पिछले चार सालों से व्यापार में बहुत घाटा हो रहा था। माली हालत बहुत ख़राब थी। आधी कोठी बेचने पर भी नहीं सुधरी थी। मेरा रोम रोम कर्जे में डूबा हुआ था। मुझे धंधे से हाथ खींचने के लिए भी पैसे की ज़रूरत थी और उसे बिल्कुल बंद करने के लिए भी। कर्जदारों का दबाव मुझे हलकान कर रहा था। फौजदार की मजाक में लिखी गई वो वसीयत रोज़ मुझे अपने ऑफिस में टंगी दिखाई देती थी। दिन में दस बार मैं उसे पढ़ता था। और और आपने उस वसीयत के बारे में कहीं से कोई कानूनी सलाह हासिल की थी? उसका जिक्र करके नहीं, उसे दिखा के नहीं। मैंने वैसे ही एक बहुत बड़े वकील से पूछा था कि वसीयत करने वाले ने क्या किया हो तो वसीयत सिक्केबंद और मान्य मानी जाएगी। जो जो जवाब मुझे मिला उसके मुताबिक वो वसीयत एकदम कानूनी और मान्य थी। वसीयत की तो रजिस्ट्री होती है, ज़रूरी नहीं होती। मैंने पक्का पता किया था। गोली कैसे चलाई? वैसे ही जैसे जैसे प्रेत ने, जैसे अभी यहाँ सुनने को मिला। रिवाल्वर डिक्शनरी के साइज के डिक्शनरी के कवर चढ़े लकड़ी के बक्से में फिट थी। बक्से से एक महीन तार फर्श पर बिछे कालीनों से नीचे छुपी एक बारीक सी नलकी से होती हुई स्टेज तक जाती थी। ता, तार का एक सिरा रिवाल्वर के ट्रिगर से बंधा हुआ था और दूसरा स्टेज पर मेरी कुर्सी के सामने पड़ी मेज के नीचे लगे एक लीवर के साथ फिट था। उस उस लीवर को खींचने से तार खींची, तार खींचने से रिवाल्वर का घोड़ा खींचा और वो गोली चली।
यूँ सच्चा निशाना लगना तो बहुत बारीक, बहुत तजुर्बे का काम है। मुझे तजुर्बा था। बचपन में मैं अपनी बगल में कोई बियर की बोतल या कोई खाली डिब्बा या ऐसा ही कोई टारगेट रखकर पचास फुट दूर रिवाल्वर फिट करके तार की मदद से बगल में रखे टारगेट को निशाना बना लेता था। हॉल में तो फौजदार और रिवाल्वर में उससे आधा फासला था और टारगेट बियर की बोतल और खाली डिब्बे से काफ़ी बड़ा था। मैं फ़ंक्शन से पहले कई रिहर्सल कर चुका था। ओ, ऐसा इंतज़ाम इसलिए ज़रूरी था ताकि कत्ल का इल्ज़ाम मुझ पर ना आए। मैं तो स्टेज पर मरने वाले के पहलू में बैठा था। किसी ने भी मुझ पर शक नहीं किया था। आपने स्टेज पर बैठे बैठे मैच के नीचे लगा लीवर खींचा और 25 फुट दूर शेल्फ में फिट रिवाल्वर से गोली चल गई। हाँ, चल गई और सही निशाने पर लगी। सुनील को उस क्षण उसके स्वर में गर्व का पुट साफ़ महसूस हुआ। वो रिवाल्वर कोई और थी। सुनील बोला, हाँ, मैंने उसे खासतौर से इसी काम के लिए मुहैया किया था। अब वो कहाँ गई? समुद्र में। तार, लीवर, नलकी, लकड़ी का बक्सा, रिवाल्वर सब कुछ मैंने धोबी नाका क्रीक के पुल से समुद्र में फेंक दिया। सालवी साहब की रिवाल्वर आपने चोरी की थी? हाँ। क्यों? क्योंकि कत्ल के बाद ज़रूरी था कि हर किसी की तवज्जो कहीं और लग जाती। उस रिवाल्वर की बरामदी का इंतज़ाम करके मैंने असल रिवाल्वर की तरफ़ से हर किसी का ध्यान बटा दिया था। सालवी साहब वाली रिवाल्वर आपने मोहनलाल के क्वार्टर में प्लॉट की थी। हाँ, उससे पहले सालवी के यहाँ मैंने जानबूझकर ऐसा माहौल पैदा किया था जिससे लगे कि सालवी की स्टडी में रिवाल्वर मोहनलाल ने चुराई थी। वो कैसे? मैं अपना सिगरेट का पैकेट और लाइटर जानबूझकर ऊपर सालवी की स्टडी में छोड़ आया था। सालवी जब मुझे छोड़ने मेरे साथ नीचे आ गया था तो पीछे छूट गया सिगरेट का पैकेट और लाइटर लेने मोहनलाल वापस स्टडी में गया था, जिसकी वजह से उस पर शक हुआ कि तभी वह रिवाल्वर भी चुरा लाया था। हाँ, असल में रिवाल्वर मैंने चुराई थी और बाद में उसमें से एक गोली हवा में चलाने के बाद मैंने उसे मोहनलाल के क्वार्टर में प्लॉट कर दिया था। नोटों की गड्डी भी आप ही ने वहाँ रखी थी। हाँ, आपने फौजदार साहब का चेक बैंक में बुनवाया था, लेकिन रकम जानबूझकर उन्हें नहीं सौंपी थी। हाँ, मैं, मैंने कह दिया था कि मेरा ब्रीफकेस सालवी के फ्लैट पर रह गया है। मेरा ब्रीफकेस सालवी के फ्लैट पर रह गया था और रकम उसमें थी। मोहनलाल हकीकतन वारदात के दौरान हॉल में नहीं था। नहीं था। पुलिस की उसकी तरफ़ तवज्जो दिलाने के लिए ऐसा करना ज़रूरी था ताकि उसके यहाँ से सालवी वाली रिवाल्वर बरामद होती और पुलिस इस दिशा में अपनी तलाश मुकम्मल मान लेती। असली मर्डर वेपन तब भी मौका वारदात पर मौजूद था। अपनी स्कीम की कामयाबी के लिए जिसे वहाँ से हटाना मेरे लिए निहायत ज़रूरी था। आगे सालवी वाली रिवाल्वर इंस्पेक्टर मनोहर सिंह के कोट की जेब से चोरी न चली गई होती तो हंगामा कम मचता, तो मेरा काम आसान होता, तो मुझे वहाँ आग न लगानी पड़ती। वो रिवाल्वर आप जानते हैं कि किसने चुराई थी? नहीं, जान लीजिए, सालवी साहब की लड़की की हरकत थी वो। ओह, तो आपने बेसमेंट में खुद आग लगाई थी? हाँ, ज़रूरी था। सालवी की रिवाल्वर चोरी चली जाने की वजह से तब न इंस्पेक्टर मनोहर सिंह खुद वहाँ से टल रहा था और न किसी को टलने दे रहा था। जब तक रिवाल्वर शेल्फ में थी, मेरी जान सूली पर टंगी हुई थी। मेरा एक एक क्षण मुसीबत में गुजर रहा था। खुले शेल्फ का जिक्र आ भी चुका था। किसी की तवज्जो उसकी तरफ जा सकती थी, किसी को उसे बारीकी से टटोलना सूझ सकता था। मेरे लिए फ़ौरन कुछ करना ज़रूरी था। तब तब आपको बेसमेंट में आग लगाना सूझा। हाँ, मैं तुम्हारे पीछे पीछे ही बेसमेंट में पहुंचा था। पहले तुम उधर से गली में निकले, फिर फिर मजुमदार, उसके बाद मैं बेसमेंट में पहुंचा था। मुझे बहुत डर लग रहा था कि तुम वापस ना लौट आओ, क्योंकि तब मैं बेसमेंट में आग लगाता रंगे हाथों पकड़ा गया होता। हम वापस तो लौटे थे, लेकिन बेसमेंट के रास्ते नहीं। वह खामोश रहा। फिर सुनील ने पूछा, फिर आग की अफरा तफरी में इमारत खाली होने लगी। अपने ज़रूरी कागजात वाले ब्रीफकेस के साथ मैं भी सबके सामने इमारत से बाहर निकला। उस ब्रीफकेस में फौजदार की फ्रेम में जड़ी वसीयत भी थी, जो आपने अपने ऑफिस की दीवार से उतारी थी। हाँ, आग मैंने यूं लगाई थी, वह बेसमेंट से आगे नहीं फैल सकती थी। लेकिन तब मेरा अपने मुकद्दर से विश्वास उठा हुआ था। आग सारी इमारत में फैल जाती तो आग में फौजदार की वह वसीयत भी स्वाहा हो जाती, जिसके खातिर कि मैंने खून से अपने हाथ रंगे। बाद में आग बुझाई जा चुकने के बाद आपने वसीयत ऑफिस में वापस टांगी थी। हाँ, आगे आग के दौरान सबकी तवज्जो इमारत की तरफ थी। तब मैं चुपचाप पूर्वी विंग में पहुंचा और उधर के रास्ते से चुपचाप अपने वाले विंग में वापस पहुंच गया। उधर आपको किसी ने देखा नहीं था? नहीं, मैंने देखा था। एक एक बर्था बोली। सबका ध्यान बर्था की तरफ गया, लेकिन तब मुझे यह पता नहीं लगा था कि ये बीच का रास्ता खोलकर उधर से अपने ऑफिस में घुसे थे। इनके हाथ में ब्रीफकेस था। मैं समझी थी कि ये किसी काम से फौजदार साहब के दफ्तर में जा रहे थे। किस काम से? किसी भी काम से, मसलन अपने ब्रीफकेस को ही सुरक्षित रखने। ये वहाँ यूं आते जाते रहते हैं। हाँ, पांडे की सुनो, सालवी उतावले स्वर में बोला, औरों की बातें हम बाद में भी सुन सकते हैं। आप बोलिए पांडे साहब।
अ, और मैंने क्या बोलना है? मैं ट्रिगर की तार खोलकर शेल्फ से रिवॉल्वर वाला किताबनुमा बक्सा निकाल रहा था तो ऊपर से इंस्पेक्टर आ गया। वो वो पलक झपकते ही सब समझ गया। मैं उसे शूट नहीं करना चाहता था, लेकिन क्या करता? न करता तो वो मुझे वहीं गिरफ़्तार कर लेता। फिर फिर तभी फायर ब्रिगेड के इंजन बाहर पहुँचने की आवाज़ आने लगी। मैं फ़ौरन वहाँ से भाग ना निकलता तो इस बार फायर ब्रिगेड वालों की निगाहों में आ जाता। सिर्फ़ रिवाल्वर और उसका लकड़ी का बक्सा काबू में करके मैं वहाँ से भाग खड़ा हुआ। यानी कि तार, उसकी नलकी, मेज के नीचे लगा लीवर वगैरह तब भी वहीं थे। हाँ, वो तो वहीं थे और मुझे डिक्शनरी का बाग दो यथास्थान रखने का भी अवसर नहीं मिला था। तार, लीवर वगैरह आपने बाद में हटाए। हाँ, वहाँ अमन शांति हो जाने के बाद डिक्शनरी भी वापस रखी, फ्रेमशुदा वसीयत भी वापस ऑफ़िस में यथास्थान टांगी और बस मजुमदार मजुमदार डॉक्टर को फ़ोन करने के बाद तभी वहाँ लौटा था। अपनी गुहार सुनकर वह पांडे के करीब पहुँचा। हाँ, मुझे खुशी है, पांडे बोला कि तुमने मुझे शूट कर दिया आत्मरक्षा के लिए। मजुमदार विचलित स्वर में बोला, न गोली चलाता तो लोहे के उस कुंड से तुमने मेरा भेजा चितरा दिया होता। तुमने तुमने अपने एम्प्लॉयर के खून का बदला ले लिया। मैंने इस इरादे से गोली नहीं चलाई थी और तुम्हें कुछ नहीं होने वाला पांडे। डॉक्टर बस पहुँचता ही होगा। मैं मर रहा हूँ। बाईस कैलिबर की गोली बहुत कम मामलों में घातक साबित होती है पांडे। पुलिस को भी फ़ोन किया। सुनील बोला। हाँ, मजुमदार बोला। मैं पुलिस के आने से पहले मर जाना चाहता हूँ। पांडे कराहा। चुपचाप पड़े रहो पांडे। मैं मैं गिरफ़्तार नहीं होना चाहता। मैं गिरफ़्तार नहीं होना चाहता। मैं बोलो मत पांडे, खामोश रहो। हाँ मैं तभी पांडे की चेतना लुप्त हो गई। उसकी आखिरी ख्वाहिश पूरी हो गई। वह पुलिस के आने से पहले ही परलोक सिधार गया। केस की ओरिजिनल चौकड़ी सुनील, रमाकांत, सोनी और शशांक नेपियन हिल पर ही रंगास्वामी की कोठी के समीप एक कॉफ़ी हाउस में बैठे थे। कैसे जाना प्यारियो? रमाकांत बोला। बस जान लिया, सुनील लापरवाही से बोला। लेकिन कैसे? कुछ तीर से, कुछ तुक्के से। तीर कौन सा था, तुक्का कौन सा था? तुक्का तो यह था कि मैंने सोचा जिसके पास 100 परसेंट परफेक्ट एलिबाई दिखाई दे, समझ लो कि वही अपराधी है, यानी कि अलखनाथ पांडे। रमाकांत बोला। हाँ हाँ, यह तो। सोनी बोली, तुम उल्टी बात कर रहे हो। लेकिन शशांक बोला, ऐसा ज़रूरी थोड़े ही है कि जिसके पास परफेक्ट एलिबाई हो वही हत्यारा हो।
नहीं ज़रूरी, सुनील बोला, लेकिन वह इतना खुशकिस्मत क्यों हुआ कि उसके पास परफेक्ट एलिबाई थी? ऐसी एलिबाई तुम्हारे पास क्यों न हुई? सोनी के पास क्यों न हुई? उसी के पास क्यों हुई? क्यों हुई? क्योंकि उसने घड़ी खुद तैयार की, क्योंकि सिर्फ़ उसे मालूम था कि कत्ल होने वाला है और उसे अपने बचाव के लिए एक परफेक्ट एलिबाई की ज़रूरत पड़ने वाली थी। औरों को ऐसा कोई ज्ञान नहीं था, इसलिए औरों की एलिबाई, औरों के बचाव की दलीलें कमज़ोर थी। मेरी माला के मन को मेरा दर्जनों कत्ल के केसों से वास्ता पड़ चुका है और यह मेरा हमेशा का तजुर्बा रहा है कि अपराधी की एलिबाई हमेशा देखने में सबसे अधिक मज़बूत लगती है, इसलिए लगती है कि उसने उसको मज़बूत बनाने के लिए एडवांस में खास मेहनत की हुई होती है। सुनील एक क्षण ठिठका और फिर बोला, यह बात कुछ इस प्रकार की है कि क्लास में वो विद्यार्थी जवाब देने के लिए सबसे ज़्यादा उतावलापन दिखाता है, मास्टर के ध्यानाकर्षण के लिए सबसे ज़्यादा हाथ हिलाता है, जिसे कि सवाल का जवाब आता ही नहीं होता। उसकी वो तमाम कोशिशें मास्टर को मिसगाइड करने के लिए होती है कि उससे तो जवाब आता ही है, उससे जवाब पूछकर क्या वक्त बर्बाद करना। ऐसी ही बातें परफेक्ट एलिबाई के साथ होती है। पांडे क्योंकि स्टेज पर बैठा था, इसलिए हर किसी ने बमय पुलिस सोच लिया हुआ था कि वह हत्यारा तो हो ही नहीं सकता। सोच लिया हुआ था कि वह तो हत्यारा हो ही नहीं सकता था। ऐसे रमाकांत बोला, तेरा बॉस भी तो था। था, बराबर था, लेकिन मलिक साहब के हत्यारा होने की मैं कल्पना भी नहीं कर सकता। अलबत्ता उनके स्थान पर गोली चलने के वक्त वहाँ जो कोई भी होता, मैं उस पर ज़रूर शक करता। वह शख्स वो मंत्री ही क्यों न होता जो भाषण करते ही चला गया था। यानी कि तुझे शुरू से ही पांडे पर शक था। हाँ, लेकिन सिर्फ़ उसकी परफेक्ट एलिबाई की वजह से ही नहीं, कुछ और भी बातें थी जो तीर के हिस्से में आती है। वो क्या बातें हुई? मतलब साल्वी की रिवाल्वर चुराने की सुविधा उसे बखूबी उपलब्ध थी। उस रिवाल्वर में से एक फायर करके उसे मोहनलाल के क्वार्टर में प्लाट कराना उसके लिए मामूली काम था। आखिर मोहनलाल सारा दिन उसके साथ रहा और पांडे इमारत के पूर्वी विंग में रोक टोक आता जाता रहता था। और केवल पांडे कहता था कि पचास हज़ार के बैंक से निकलवाए गए नोट उसने लौटते ही फौजदार को सौंप दिए थे, लेकिन हकीकतन यह बात स्थापित नहीं हो रही थी। मोहनलाल ने या किसी ने भी उसे फौजदार को नोट सौंपते नहीं देखा था। एक बार आप मोहनलाल को बेगुनाह मान ले तो फिर उसका नोटों को फौजदार की मेज की दराज से निकला होना भी नहीं जचता। नोटों की रिवाल्वर के साथ बरामदगी ही साफ़ ज़ाहिर करती थी कि वे प्लॉट किए गए थे। आगे यह भी स्पष्ट है कि जिसने रिवाल्वर प्लॉट की थी, उसी ने नोट भी प्लॉट किए थे।
इशारा फिर पांडे की तरफ़ है। सबने सहमति में सिर हिलाया। नोट फौजदार साहब के पास उपलब्ध नहीं थे। इसका सबूत यह भी है कि, कि उन्होंने वे नोट सोनी को देने की बात की थी, लेकिन दिए नहीं थे। इस बात की बर्था भी गवाह है। नोट अगर सोनी से हुए झगड़े के वक्त तक पांडे फौजदार साहब को सौंप चुका होता तो जैसी तकरार सोनी फौजदार साहब से हुई बताती है, उसकी रूह में फौजदार साहब ने वे नोट सोनी के मुँह पर मारे होते। एग्जैक्टली, सोनी बोली। पांडे के खिलाफ अगली संदेहजनक बात मेरे पास यह थी कि उसने, सिर्फ़ उसने कहा था कि मोहनलाल फ़ंक्शन के दौरान हॉल में मौजूद था। अव्वल तो साहब लोगों के फ़ंक्शन में एक नौकर चाकर का काम ही क्या, लेकिन बहस के तौर पर मान लिया जाए कि वह कत्ल की खातिर ही वहाँ मौजूद था, तो बाद में यह पूछे जाने पर कि वहाँ से कोई गायब तो नहीं था, पांडे को 200 से ज़्यादा आदमियों की हाजिरी वाले फ़ंक्शन में यूँ आनन फानन गोली की तरह मोहनलाल का ही ख्याल क्यों आया? 200 सूरतों को तो जहन में उतारने में ही ढेर सारा वक्त लगता है। उसने तो पूछे जाते ही निसंकोच मोहनलाल का नाम ले लिया। क्यों ले दिया? क्योंकि मोहनलाल के क्वार्टर में साल्वी की रिवाल्वर छुपी हुई थी और उसकी तुरंत बरामदगी का उसकी मर्डर स्कीम में बड़ा अहम रोल था। साल्वी की रिवाल्वर की बरामदगी के लिए उसने ऐसा जहमत वाला तरीका क्यों इस्तेमाल किया? रमाकांत बोला, वह रिवाल्वर को हॉल में ही कहीं प्लाट कर देता तो क्या था? हॉल में कहाँ? ज़ाहिर है कि किसी अत्यंत गोपनीय जगह को तो वह चुन नहीं सकता था, क्योंकि तब वो रिवाल्वर बरामद ही न होती। अरे किसी भी आम जगह पर डाल देता, जैसे किसी कुर्सी के नीचे, किसी अलमारी के बाजू में, कहीं भी। अगर रिवाल्वर ऐसी किसी जगह से कत्ल से पहले ही बरामद हो जाती तो। ओह, साल्वी की रिवाल्वर का कत्ल के बाद बरामद होना ज़रूरी था। उसका पहले बरामद हो जाना सारा खेल बिगाड़ देता। रिवाल्वर पहले बरामद हो जाती, कत्ल शेल्फ वाली पांडे की अपनी रिवाल्वर से बाद में होता तो कौन मान जाता कि कत्ल पहले बरामद हुई रिवाल्वर से हुआ था। ठीक है, आगे बढ़। यह बात सर्वसम्मति में कबूल की जा चुकी है, निर्विवाद रूप से साबित हो चुकी है कि रिवाल्वर वहाँ अगर किसी इंसान के बच्चे ने चलाई होती तो किसी न किसी निगाह हत्यारे की किसी न किसी संदिग्ध हरकत पर ज़रूर पड़ी होती। ऐसा नहीं हुआ था, इसलिए नहीं हुआ था क्योंकि यूँ समझो कि रिवाल्वर तो मशीनी तौर पर चली थी। यह बात भी मोहनलाल को बेगुनाह साबित करती है। ऊपर से वह नशे में धुत था, अपने पैरों पर वो खड़ा भी नहीं हो पा रहा था।
प्यारियों, अब उस ड्राइवर का पीछा छोड़ो। फिर जब मैंने शेल्फ में से डिक्शनरी गायब देखी तो मेरी समझ में यह भी आ गया कि गोली कहाँ से चली थी। डिक्शनरी के गायबशुदा वॉल्यूम से हुई खाली जगह में अपनी दर्जनी उंगली तानकर जब मैंने अपना हाथ खाली जगह पर डाला तो उंगली का निशान सीधे डायस की तरफ़ बन गया। याद है याद है, लेकिन वहाँ इतनी जगह नहीं थी कि रिवाल्वर थामे हाथ वहाँ घुमाया जा सकता। उसी से मुझे सूझा कि ज़रूर वहाँ सिर्फ़ रिवाल्वर थी, उसका चलाने वाला हाथ ज़रूर कहीं और था और उस शख्स का था जो सबसे ज़्यादा निर्दोष लगता था। तब मेरा पांडे पर शक और भी मज़बूत हो गया था। सुनील एक्शन ठिठका और फिर बोला, फिर वो गायबशुदा वॉल्यूम अपनी जगह पर वापस आ गया। क्यों आ गया? न आता तो क्या तबाही आ जाती। किताबों के शोरूम में एक किताब इधर उधर हो जाना क्या बड़ी बात होती। सिर्फ़ एक किताब को यथास्थान पहुँचाने के लिए क्यों किसी ने वहाँ आग लगाने जैसी खतरनाक हरकत की? शेल्फ में वो खाली जगह अगर पुलिस देख भी लेती, समझ भी जाती कि गोली वहाँ से चलाई गई थी, तो भी पांडे की सेहत पर क्या असर था। मेरे जिगर के टुकड़ों, इसका एक ही जवाब मुमकिन था। इसका जवाब यह था कि वह जगह खाली नहीं थी, वहाँ ऐसा कुछ रखा था जिसकी बरामदगी हत्यारे को फंसवा सकती थी। वहाँ क्या रखा था? इस बात का जवाब मुझे तब सूझा जब मुझे यह पता लगा कि सालवी वाली रिवाल्वर से कत्ल नहीं हुए थे। तब मुझे यकीन हो गया कि असली मर्डर वेपन किसी तरीके से डिक्शनरी के गायब भाग द्वारा खाली हुई जगह में फिट था। रिवाल्वर वहाँ थी, लेकिन उसे चलाने वाला हाथ कहीं और था। अब तुम ही सोचो, कत्ल को ऐसे ढंग से प्लान करने की, यूँ स्टेज सेट करने की सबसे अधिक सुविधा किसे हो सकती थी? ज़ाहिर है पांडे को, शशांक बोला, क्योंकि वह उस जगह का मालिक था। एग्जैक्टली उस वक्त सोनी बोली, तुम्हें अंदाज़ा था कि असल में कत्ल कैसे हुआ था? नहीं, सुनील बोला, तब तो मुझे सपने में भी यह नहीं सूझा था कि तार की सहायता से स्टेज पर बैठे पांडे ने घातक रिवाल्वर का घोड़ा खींचा था। तब मेरा ख्याल था कि पांडे का इस मामले में कोई जोड़ीदार था। अब कत्ल के मामले में जोड़ीदार कोई यूँ ही तो नहीं बन जाता। पहले मैंने सोचा कि शायद पांडे ने पैसे देकर किसी से कोई मदद खरीदी थी, लेकिन यह बात तत्काल ही मुझे मूर्खतापूर्ण लगने लगी थी। पांडे अगर पैसे से ऐसी मदद खरीद सकता था तो फिर तो वह ऐसे ही फौजदार का कत्ल करवा सकता था। फिर कत्ल के लिए इतना आडंबर करने की क्या ज़रूरत थी? दूसरी तरफ़ की मदद यह हो सकती थी कि वसीयत से जिन दो साहबान को आर्थिक लाभ पहुँचने वाला था, उनमें से कोई पांडे का जोड़ीदार बन गया होता। वह बात भी तर्क की कसौटी पर खरी उतरने वाली नहीं थी। वसीयत में पांडे के अलावा जिन दो साहबान का ज़िक्र था, वे थे मलिक साहब और मजुमदार।
अब मलिक साहब के पांडे से गठजोड़ की तो मैं कल्पना भी नहीं कर सकता। बाकी रहा मजूमदार। तो पहले तो मजूमदार को फौजदार का वारिस बनाने से कहीं ज़्यादा फ़ायदा फौजदार के ज़िंदा रहने में था। दूसरे उसकी हर हरकत साफ़ ज़ाहिर कर रही थी कि हत्यारे का पर्दाफाश करने का सबसे ज़्यादा ख्वाहिशमंद वह था, यानी कि ले देकर पांडे ही बच जाता था, जिसकी कि फौजदार की वसीयत के तहत उसकी दौलत पर निगाह हो सकती थी। कोई कुछ न बोला, लेकिन प्रत्यक्ष सुनील के कथन से तीनों प्रभावित दिखाई दे रहे थे। एक बार पांडे के बारे में राय मज़बूत हो जाने के बाद तो सुनील आगे बढ़ा। मुझे छोटे बड़े कई क्लू सूझे, जैसे रमाकांत बोला, जिसे पांडे ने उस फ़ंक्शन का आयोजन अपने ऑफ़िस में ही क्यों किया? सिर्फ़ वो जगह नाकाफ़ी थी, बल्कि उन मंत्री जी की भी गरिमा के अनुकूल नहीं थी, जो कि वहाँ आए थे। लेकिन पांडे के लिए वहाँ फ़ंक्शन करना ज़रूरी था। सिर्फ़ वही उसे कत्ल की स्टेज सेट करने की सुविधा प्राप्त थी। सिर्फ़ वही वह अपनी करतूत को एडवांस में टेस्ट करके इस बात की तस्दीक तस्दीक कर सकता था कि उसकी योजना कामयाब होने वाली थी। वहाँ उसने जानबूझकर मेहमान ज़्यादा बुलाए थे और कुर्सियाँ कम लगाई थी, ताकि लोगों को मजबूरन उस खुले शेल्फों वाले बुक रैंक के करीब जमघट की सूरत में खड़ा होना पड़े, जहाँ से कि गोली चलनी थी और ताकि बाद में यह समझा जाए कि उसी भीड़ में से किसी ने गोली चलाई थी। Very clever of him Shashank प्रशंसात्मक स्वर में बोला, यस इंडीड। आगे रमाकांत बोला, अब गौर करो। सुनील बोला कि वहाँ किस कदर बहुतिया में मर्डर सस्पेक्ट मौजूद थे, क्योंकि मौजूद थे वहाँ इतने सारे लोग जिन पर कत्ल का शक किया जा सकता था। क्यों मौजूद थे? क्योंकि पांडे ने उन्हें बुलाया था चुन चुन कर, छाट छाट कर, और बहुत मनहार, बहुत जिद कर कर के। शशांक बोला, खुद मेरे डैडी ने मुझे बताया था कि पांडे की सख्त जिद थी कि हमारे परिवार के चारों सदस्य उसके फ़ंक्शन में आए। सो देयर, ऐसा ही उसने औरों के साथ किया होगा, ताकि बाद में जब पुलिस की तफ्तीश शुरू हो तो वहाँ शक करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग उपलब्ध हों। बाद में तफ्तीश का ढंग भी ऐसा रहा था कि हर किसी से उसकी हर मोमेंट के बारे में बारीक से बारीक सवाल किए गए थे, सिवाय पांडे के। वो तो स्टेज पर था, वो कैसे कातिल हो सकता था? यही कारण है कि सबकी आँखों के सामने से गायब होकर वह आग लगाने के लिए बेसमेंट में पहुँच गया और किसी की उसकी तरफ़ तवज्जो तक नहीं गई। आग लगने के बाद जब वह अपने ब्रीफकेस के साथ इमारत के मुख्य द्वार से बाहर निकलता देखा गया तो सहज ही समझ लिया गया कि बाकी का वक्त वह बाहर ही कहीं मौजूद रहा था, जबकि हकीकतन वह उल्टे पाए बाएँ विंग से होकर वापस अपने ऑफ़िस में पहुँच गया था। बाद में एक बार मेरी उस पर निगाह पड़ी थी तो वह अपने ब्रीफकेस को अपनी छाती के साथ दबोचे, आँखों में आँसू लिए अपनी जलती इमारत को देख रहा था।
उस वक्त मुझे वह करुणा की प्रतिमूर्ति लगा था और मैंने समझा था कि वह अपने नुकसान पर आँसू बहा रहा था। लेकिन असल बात यह थी कि वह उसी वक्त मनोहर सिंह का कत्ल करके जलती इमारत से वापस लौटा था और आँखों में धुआँ घुस गया होने की वजह से उसके आँसू निकल रहे थे। आग के बाद रमाकांत बोला, एक बार इमारत से बाहर निकल आने के बाद मनोहर सिंह वापस भीतर क्यों गया? अब असल में उसके मन में क्या था, यह तो वही जाने, लेकिन इतना तो स्पष्ट है कि उसे किसी बात पर शक था, जिसकी ओर तफ्तीश के लिए वह दोबारा भीतर गया था। जैसा मैंने पांडे के बारे में नतीजा निकाला था, मुमकिन है वैसा ही नतीजा वो भी निकाल चुका हो या उसे किसी और बात पर शक हो। बहरहाल एक बात की गारंटी है, वो न तो शशांक की मम्मी के इकबालिया बयान से प्रभावित हुआ था और न ही उसे मोहनलाल के गुनहगार होने का मुकम्मल तौर से यकीन आया था। इस लिहाज से हो सकता है उसकी तवज्जो भी पांडे की तरफ़ रही हो। वह एक तजुर्बेकार पुलिसिया था। पांडे की एकदम परफेक्ट एलिबाई उसे भी खटक नहीं खटक नहीं रही होगी तो हैरान तो कर ही रही होगी। फिर आग के बारे में यह अंदाज़ा लगाना आसान था कि वह ध्यान बांटने की नीयत से लगाई गई थी। बहरहाल मनोहर सिंह को शक तो ज़रूर रहा होगा पांडे पर, लेकिन उस शक की पांडे के किसी एक्शन से तत्काल तस्कीद तस्दीक भी हो जाएगी, ऐसा उसने भी नहीं सोचा होगा। सोचा होता तो वह सावधान होता और यूँ गोली न खा गया होता। मजुमदार ने सोनी ने सवाल किया, जो चिट्ठियाँ लोगों को भेजी थी, उनकी तुम्हें खबर थी? हाँ, अपनी वो योजना उसने मुझे और रमाकांत को एडवांस में समझाई थी। चिट्ठी का ड्राफ्ट उसने हमारे सामने बनाया था। कब? कल रात तुम्हारे चाचा की स्टडी में। तुम तब सो चुकी थी। तुम्हें तब भी मालूम था कि उसकी स्कीम कामयाब नहीं होने वाली थी। स्कीम की कामयाबी पर तो शक था मुझे, लेकिन साथ में यह उम्मीद थी कि कि कोई हलचल ज़रूर होगी। हलचल हुई थी, लेकिन उससे कोई नतीजा नहीं निकला था। दरअसल मजुमदार अपनी स्कीम पर खुद ही ऐसा झूम गया था कि जोश में आ गया था। उसने उसका कुछ ज़्यादा ही व्यापक प्रचार कर दिया था। हमें उसने कहा था कि चिट्ठियाँ वह सिर्फ़ उन लोगों को भेजेगा जिनके पास हत्या का उद्देश्य था और उसे अंजाम देने का मौका था। हकीकतन उसने थोक में चिट्ठियाँ भेजी। मसलन मसलन मलिक साहब और पांडे के बारे में वह खुद कबूल करता था कि उन दोनों में से कोई हत्यारा नहीं हो सकता था, क्योंकि गोली चलने के वक्त वे स्टेज पर हतप्राण के पहलू में बैठे हुए थे, लेकिन फिर भी उसने दोनों को चिट्ठी भेज दी।
मैनू भी, रमाकांत बोला। यूँ उसकी स्कीम, उसका ब्लफ एक चुटकला बनकर रह गया। प्यारियों, एक बात की तारीफ़ करनी पड़ेगी। सेक्रेटरी वफादार मिला था फौजदार को। करेक्ट, सोनी बोली, लेकिन उसे पांडे को शूट नहीं कर देना चाहिए था। गोली उसने आत्मरक्षा के लिए चलाई थी, सुनील बोला। कौन जानता है? कौन जानता है क्या? सब जानते हैं। वो गोली न चलाता तो तुमने सोचा है कि हवन कुंड से पांडे उसका क्या हाल करता? गोली तो उसे कहीं और भी मार सकता था। तब कहाँ था इतनी सोच विचार का वक्त? पांडे तो बिजली की तरह हवन कुंड लेकर मजुमदार पर टूट पड़ा था। फिर भी, क्या फिर भी? कुछ नहीं। तुम समझ रही हो कि मजुमदार ने जानबूझकर पांडे की छाती में गोली मारी। उसने पांडे से तुम्हारे चाचा की मौत का बदला लिया। सोनी ने उत्तर न दिया, लेकिन उसकी सूरत से लग रहा था कि वह ऐसा ही कुछ सोच रही थी। तुमने, शशांक बोला, इस कथित अनुष्ठान का समापन खून खराबे पर होने की होने की उम्मीद की थी। नहीं, सुनील बोला, लेकिन पांडे के फूट पड़ने की मुझे बराबर उम्मीद थी। यूँ साफ साफ अपने पर इल्ज़ाम लगाता जाता देखकर कोई खामोश बैठा नहीं रह सकता। मुझे उम्मीद थी कि वह चीख चिल्लाकर विरोध प्रकट करेगा कि आत्माओं का आह्वान सब बकवास थी और यहाँ से कूच कर जाएगा, लेकिन वो तो हकीकत सुनने की भी ताब न ला सका। चोर का दिल छोटा, रमाकांत बोला। अगर सारे ड्रामे की उस पर कोई प्रतिक्रिया न होती तो? शशांक बोला। वह खामोश बैठा मुस्कुराता रहता, सोनी बोली, और बात को हँसी में उड़ाने की कोशिश करता तो वो ऐसा कर पाता। सुनील बोला, तो मैं उसे बहुत टॉप का अभिनेता और रंगास्वामी से ज़्यादा पहुंचा हुआ सिद्ध पुरुष मानता। लेकिन ऐसा वो नहीं था। हकीकतन वो एक कमज़ोर आदमी था जिसकी सर्वाइवल ने, वक्त की ज़रूरत ने उसे अपराध के लिए प्रेरित किया था। पब्लिक के सामने अपनी करतूत का अक्षरतः बयान सुनकर ऐसा आदमी हिले बिना नहीं रह सकता, खास तौर से तब जबकि अपनी निगाह में उसने अपने खिलाफ कतई कोई सबूत नहीं छोड़ा था। ऐसे माहौल में एक कथित प्रेतात्मा की आवाज़ उसे कहती सुनाई देती है कि अपराधी वह था और बताना शुरू करती है कि कैसे उसने उस अपराध को अंजाम दिया था। उन हालात में पांडे का आंदोलित होना और उस आवाज़ को चुप कराने की कोशिश करना स्वाभाविक था। वो स्टंट क्यों ज़रूरी था? जो कुछ प्रेतात्मा की जुबानी कहलवाया जा सकता था, उसे वैसे ही पांडे के खिलाफ क्यों इस्तेमाल नहीं किया जा सकता था? थ्योरी के बिना पर पांडे को गिरफ्तार क्यों नहीं कराया जा सकता था?
गिरफ्तार कराया जा सकता था, लेकिन साबित नहीं किया जा सकता था। कि एलिबाई मैं अभी भी कहता हूँ कि एकदम परफेक्ट थी। सबूत कोई है ही नहीं उसके खिलाफ। है तो बताओ कौन सा है? सिर्फ थोरियों के दम पर अपराधी को सज़ा नहीं दिलाई जा सकती। पुलिस उसके साथ जोर ज़बरदस्ती पर आमादा होती तो वह और ढीठ होता चला जाता और पुलिस का डटकर विरोध करता। आखिर में पुलिस को हथियार डालने पड़ते। लैक ऑफ एविडेंस की वजह से पुलिस के चुंगल से सांप छूट जाने वाला वह पहला मुजरिम न होता। उसके गुनाह को उजागर करने का यही तरीका था कि कुछ ऐसे हालात पैदा किए जाते जिनसे वशीभूत होकर वह खुद अपनी जुबानी कबूल करता कि वह अपराधी था। इस मामले में मजुमदार की रिवाल्वर और उसके द्वारा चलाई गई गोली का भी ज़बरदस्त रोल है। गोली लगने पर पांडे ने समझा कि वह मर रहा था, इसलिए उसने मरने से पहले असलियत बयान करके जाना अपना फ़र्ज समझा। गोली बाईस कैलिबर की थी, इसलिए वह अपना बयान मुकम्मल कर चुकने तक जिंदा रहा। गोली किसी भारी रिवॉल्वर से चली होती तो उसका हाथ के हाथ काम तमाम हो गया होता। बहरहाल जो हुआ अच्छा हुआ। Everything happen for the best. Ramakant बोला, मेरे चाचा की वसीयत का क्या होगा अब? सोनी बोली, वसीयत अपनी जगह बरकरार है, लेकिन उससे फ़ायदा उठाने का असली ख्वाहिशमंद शख्स जन्नत नशीन हो चुका है। बाकी दो जने, मलिक साहब और मजुमदार, उस पर अपना हक नहीं जताएंगे। मलिक साहब नहीं जताएंगे। मजुमदार के बारे में कुछ कहना मुहाल है। वैसे वो वसीयत अभी भी पांडे के ऑफिस में टंगी हुई है। तुम जाकर उसे अपने काबू में करो, उसे फ्रेम से निकालकर माचिस दिखाओ और कहानी खत्म। सोनी ने इनकार में सिर हिलाया। क्यों? मुझे अपने चाचा का पैसा नहीं चाहिए, उसे चाहे काला चोर ले जाए, मुझे अपने पिता की ही संपत्ति मिल जाए वही बहुत है। वो तो अब मिल ही जाएगी। अब मर गया है तो मुझे लग रहा है कि मेरा चाचा इतना बुरा आदमी नहीं था, मैं ही बुरी थी, कमीनी भी, जो यह न समझ सकी कि बुजुर्ग लोग औलाद के दुश्मन नहीं होते, वे अंतपंत उसका हित ही चाहते हैं। सुबह का बोला। रमाकांत बोला, दो चार महीने में घर लौट आए तो भूला नहीं कहलाता। सोनी चुप रही। बहरहाल सुनील बोला, सारे ड्रामे का अहम तरीन किरदार रंगास्वामी साबित हुआ। वो शशांक बोला, अहम तरीन किरदार बनने के लिए तैयार कैसे हो गया? तुम्हें तो बेहतर मालूम होना चाहिए, आखिर तुम्हारे परिवार के सिर पर उसका वर वरदहस्त है। उस तांत्रिक के बारे में जो ख्यालात मेरे परिवार के हैं वो मेरे नहीं। बहरहाल उसने सहयोग तुम्हारे परिवार के भले बुरे की निगाह में रखकर ही दिया था, खासतौर से तुम्हारी बहन की वजह से, जिससे कि उसका।
शशांक ने कहर भरी निगाहों से सुनील की तरफ़ देखा। तुम मुझे गुरु या निगाहों से बाले बर्छियाँ बरसाओ, लेकिन यह हकीकत अपनी जगह कायम है कि रंगास्वामी तुम्हारी बहन की गिरफ्तारी से बहुत फिक्रमंद था। उसी की भलाई की सोचकर वह मुझे हर सहयोग देने को तैयार हुआ था। हूँ, शशांक शुष्क स्वर में बोला। उसने सोनी बोली, सचमुच आत्मा बुलाई थी? इतना बड़ा नतीजा सामने नहीं आया उसकी सिद्धि की वजह से। सिद्धि, माई फुट। सोनी मुँह बुचका कर बोली, कोई आत्मा आत्मा नहीं बुलाई गई थी। वो सब बकवास था, स्टंट था, पाखंड था। कैसे पाखंड था? सुनील मुस्कुराया। क्या तुमने साफ़ साफ़ मनोहर सिंह की आत्मा की आवाज़ नहीं सुनी थी? सुनी थी, लेकिन वो आवाज़ न किसी आत्मा की थी और न ही मनोहर सिंह की थी। मैंने वो आवाज़ साफ़ पहचानी थी। अच्छा हाँ सोनी उसे घूरती हुई दृढ़ स्वर में बोली, अब बताऊँ वो आवाज़ किसकी थी? तुमने वो गाना सुना है? गाना कहाँ से टपका? पर्दे में रहने दो, पर्दे में रहने दो, पर्दा न उठाओ, पर्दा जो उठ गया तो भेद खुल जाएगा। यानी कि कबूल करते हो कि हाँ मैं कबूल करता हूँ। कबूल करता हूँ कि तुम्हारे कान बहुत पतले हैं, लेकिन इसी बात पर एक एक कॉफ़ी और हो जाए। वेटर वेटर, सोनी मुस्कुराती हुई खामोश हो गई। डबल मर्डर के उस केस का ईश्वरीय न्याय के साथ समापन हुआ। कानून के शिकंजे में फंसे बिना ही अपराधी अपने किए की सजा पा गया था, जिसका कि बाद में इंस्पेक्टर प्रभुदयाल को काफ़ी अफसोस हुआ और जिसकी वजह से उसने मजुमदार की खूब खबर ली। खामखा ही, लेकिन ली। मजुमदार ने वसीयत पर अपनी कोई दावेदारी पेश नहीं की थी, जो कि उसका बड़प्पन था। मलिक साहब की तो ऐसी कोई नीयत होने का सवाल ही नहीं पैदा होता था, इसलिए अपने पिता की छोड़ी विपुल धनराशि के अलावा अपने चाचा की दौलत की भी सोनी मालकिन बनी। दोजक के कीड़े को मजुमदार ने पूरा किया। उसके प्रकाशन के लिए रकम सोनी ने लगाई और वह अलखनाथ पांडे की विधवा और मजुमदार की व्यावसायिक भागीदारी में प्रकाशित हुआ। उपन्यास स्टेट सुपरहिट साबित हुआ। उसने खुद फौजदार के उपन्यासों की बिक्री के अगले पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ डाले। नतीजतन मजुमदार सेक्रेटरी से लेखक और लेखक से प्रकाशक बन गया। सोनी ने हासिल हुई दौलत का एक काफ़ी बड़ा भाग स्वेच्छा से धर्मार्थ संस्थानों को दान दिया। उसने भरथा को नौकरी से निकाल दिया। उसने मोहनलाल की बीबी की ओपन हार्ट सर्जरी का इंतज़ाम किया और ऑपरेशन के लिए दरकरार मुकम्मल रकम खुद अदा की। ऑपरेशन कामयाब रहा। रंगास्वामी के सहयोग के ब्लास्ट में सुनील ने ऐसे कसीदे पढ़े कि सारे शहर में उसकी जय जयकार हो गई और नेपियन हिल पर उसके नए बने श्रद्धालु भक्तों का तांता लगने लगा।
रंगास्वामी को अभूतपूर्व पब्लिसिटी दिलाने का सुनील ने वादा किया था, इसलिए रंगास्वामी से संबंधित ब्लास्ट के फ्रंट पेज पर प्रकाशित रिपोर्ट में उसने कहीं भी इस बात का संकेत तक न दिया था कि सारा कमाल तांत्रिक की किसी दिव्य शक्तियों का नहीं, बल्कि हॉल में बड़ी चतुराई से छुपाए हुए टेप रिकॉर्डर का था, जिसको ऑन ऑफ करने का स्विच उस चौकी के नीचे था जिसे रंगास्वामी अपने सामने रखकर बैठता था। एक बार फिर ब्लास्ट इकलौता अखबार साबित हुआ जिसमें उस अत्यंत पेचीदा केस का एक्सक्लूसिव कवर अप छापा। ब्लास्ट प्रेमियों को अखबार का उस रोज का फ्रंट पेज लंबे अरसे तक याद रहा।